Hello friends, welcome to my channel. तो जैसे कि दिवाली आ रही है, इतने सारे festivals आ रहे हैं, तो उसके लिए हम बना रहे हैं स्पेशल दही वड़े। आप सारे टिप्स एंड ट्रिक्स फॉलो करिएगा तो आपके भी बहुत ही फ्लफ़ी और बहुत टेस्टी दही वड़े बनने वाले हैं। तो मैंने आधा कटोरी मूंग की दाल और आधा कटोरी Dhuli Urad की दाल को रात भर के लिए डिप कर दिया था एक साथ। आप चार से पाँच घंटे के लिए भी डिप कर सकते हैं। उसके बाद सुबह मैंने दाल को पानी से स्ट्रेन कर दिया और उसको मिक्सर ग्राइंडर में डाला। आप देख सकते हैं कि मैं पानी निकाल के उसको मिक्सर ग्राइंडर में डाल रही हूँ, तो हमें मिनिमम से मिनिमम पानी यूज़ करना है। इसको पीसने में थोड़ी प्रॉब्लम होगी, पर आपको कम से कम पानी यूज़ करना है। और देखिए मैंने इसका एकदम फाइन पेस्ट बना लिया है और आप देख सकते हैं कि पेस्ट कितना गाढ़ा है और ये एकदम फाइन पेस्ट है। अब मैं इसको एक बोल में निकाल लूँगी। आप थोड़ा चौड़े मुंह का बोल लीजिएगा जिससे कि आपको इसको फेंटने में कोई परेशानी नहीं हो और आप इसको अच्छे से बीट कर सकें। मैंने अपना सारा दाल का बैटर निकाल लिया है और अब मैं इसको 10 मिनट तक अच्छे से बीट करूँगी। और आप अब देख सकते हैं 10 मिनट बीट करने के बाद ये कितना फ्लफ़ी हो गया है और इसका कलर एकदम चेंज हो गया है, ये वाइट कलर का हो गया है। तो हमें इतना ही इसको बीट करना है। और उसके बाद मैंने इसमें मिलाया है जीरा एक टीस्पून और एक टीस्पून ही मैंने इसमें डाला है सॉल्ट। इन सब चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम चेक करते हैं कि हमारा बैटर रेडी है कि नहीं। तो मैंने कटोरी में लिया है पानी और उसमें अपना बैटर ड्रॉप करके देखा है और आप देख सकते हैं कि बैटर फ्लोट कर रहा है। It means कि हमारा बैटर एकदम परफेक्ट है। तो अब मैंने ऑयल चढ़ा दिया है पैन में अपने दही वड़े के वड़ों को फ्राई करने के लिए। और जब ऑयल थोड़ा गर्म हो जाएगा तो मीडियम गैस पर मैं इसकी राउंड राउंड बॉल्स फ्राई कर लूँगी। आप ये स्पून से या फिर हाथ से कैसे भी इसकी राउंड बॉल्स बना सकते हैं। तो मैंने अपने बैटर में से स्पून से छोटे-छोटे बॉल्स ऑयल में डाल लिए हैं, जितने बॉल्स एक बार में आसानी से फ्राई हो सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कैसे में जाते ही जो हमारे भल्ले हैं वो एकदम राउंड फूल गए हैं। तो अगर आप अच्छे से दाल को नहीं बीट करेंगे तो आपके जो भल्ले हैं वो स्पॉन्जी नहीं बनेंगे और वो इतने अच्छे से फूलेंगे नहीं। हमने इनको अच्छे से दोनों साइड से पलट के सेक लिया और आप देख सकते हैं हमारे भल्ले हो गए हैं एकदम रेडी। मैं आपको एक हमारा जो दही भल्ले का भल्ला है उसको तोड़ के दिखाती हूँ और आप देख सकते हैं अंदर से कितना सॉफ्ट और कितनी अच्छी जाली आई है इसमें। तो चलिए अब इन दही भल्लों का पानी रेडी कर लेते हैं। तो मैंने थोड़ा सा ल्यूक वार्म वाटर लिया है और उसमें मैंने काला नमक और थोड़ा सा चुटकी भर हींग डाला है। और जो हमारे ये वड़े थे उनको मैं इसमें पंद्रह से बीस मिनट के लिए डिप करके छोड़ दूंगी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है, इससे आपके दही बड़े और भी ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे।
तो नेक्स्ट स्टेप हम अपने दही वड़ों की दही रेडी कर लेते हैं। तो मैंने एक कटोरी दही ली है, उसमें चार से पाँच चम्मच मैंने डाली है चीनी। इन दही वड़ों में मीठी दही बहुत ही टेस्टी लगती है और मैंने उसमें आधा टीस्पून के अराउंड नमक डाला है। इन तीनों चीज़ों को मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब हम अपनी दही वड़ों की प्लेटिंग स्टार्ट करते हैं। तो मैंने जो हमारे वड़े थे उनको अच्छे से पानी में से निचोड़ के प्लेट में लगा लिया है। इसके बाद जो हमने अपनी दही रेडी करके रखी थी, हम अपनी दही को अच्छे से पूरा कवर कर देंगे भलों के ऊपर। ये भले इस मीठी दही के साथ बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अब हम इसके ऊपर डालेंगे हरे धनिए की तीखी चटनी। इसकी वीडियो मैंने पहले भी शेयर करी थी, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक एक बार फिर से डाल लूँगी। आपको जितना तीखा पसंद है आप उस हिसाब से ये चटनी डाल सकते हैं अपने दही भल्लों के ऊपर। उसके बाद हम इसके ऊपर डालेंगे इमली की खट्टी मीठी चटनी। इसकी रेसिपी भी मैंने पहले शेयर करी है और मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूँगी। दोनों टाइप की चटनी डालने के बाद अब हम इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला, अच्छे से स्प्रिंकल करेंगे। उसके बाद हम इसके ऊपर डालेंगे भुना हुआ जीरा और उसके बाद हम उसके ऊपर डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्च। अभी से आप देख सकते हैं ये दही भल्ले की चाट कितनी कलरफुल और कितनी सुंदर लग रही है और लास्ट में हमने इसके ऊपर डाली है थोड़ी सी बूंदी। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसको ज़रूर से लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसी ही और अच्छी रेसिपीज़ देखने के लिए। Thank you so much.